आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन में पूछ रहा है a method of sterilisation is what IUC IUCDs diaphragm vasectomy या फिर लूप तो यहाँ पे पूछा है कि स्टेरिलाइजेशन मेथड क्या है। अब स्टेरिलाइजेशन में किसी भी, चाहे हम फीमेल्स की बात करें या मेल्स की बात करें, उनको कर देते हैं हम स्टेराइल मतलब they are not able to reproduce तो ये रिप्रोडक्शन कर ही नहीं सकते। अब ये किस तरीके से होता है? मान लो या तो एग प्रोड्यूस ही नहीं हो रहा है, या किसी तरीके से जो स्पर्म है वो प्रोड्यूस ही नहीं हो रहा है, या अगर इनकी प्रोडक्शन तो हो रही है, लेकिन किसी भी तरीके से इनकी एंट्री और एग्जिट को मैंने कंट्रोल कर दिया या बिल्कुल हमेशा परमानेंटली स्टॉप कर दिया तो इस केस में कर सकते हैं। अब for example now we know जो हमारा स्पर्म है वो एंटर करता है in the female reproductive tract. अब अगर मैंने उसकी एग्जिट को ही ख़त्म कर दिया मेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट से तो वो फीमेल के पास नहीं पहुँच पाएगा। सिमिलरली एग क्या होता है? एग होता है हमारा फैलोपियन ट्यूब में और यहाँ पे आता है स्पर्म आफ्टर सेक्सुअल इंटरकोर्स। अब किसी तरह मैंने इसकी एंट्री को स्टॉप कर दिया, डेफिनेटली फिर भी क्या होगा, मेरा फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से वी कैन टोटली क्या कर सकते हैं हम, स्टॉप कर सकते हैं प्रेगनेंसी, क्या कर सकते हैं अल्टीमेटली बर्थ कंट्रोल। लेकिन मैंने क्या बोला, यहाँ पे स्टेरिलाइजेशन वर्ड क्यों यूज हुआ है, क्योंकि ये जो मेथड्स होते हैं इरिवर्सिबल होते हैं। कुछ फीमेल्स और कुछ मेल्स नेचुरली स्टेराइल होते हैं क्योंकि वो प्रोडक्शन नहीं कर पाते हैं इनकी, लेकिन किसी किसी मेल्स एंड फीमेल्स को हम ऐसे इरिवर्सिबल सर्जरीज करते हैं जिसके थ्रू वो परमानेंटली क्या हो जाते हैं, स्टेराइल हो जाते हैं। तो अब देखते हैं कौन सा मेथड है out of all the following. तो सबसे पहले यहाँ पे मुझे दे रखा है आईयूसीडी। अब ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा। आईयूसीडी जो होता है that is used in case of females. ये क्या है, these are intra uterine contraceptive devices. तो यूट्रीन है यानी कि हम यूट्रस में प्लेस करते हैं। For example we have copper Ts. तो ये जो है इनको प्लेस किया जाता है यूटेरस में, जहाँ पर ये कॉपर आयन रिलीज करते हैं। ये कॉपर आयन्स एक्ट करते हैं एज अ स्पर्मिसाइड। तो जब भी जो स्पर्म है आएगा यूटेरस में तो definitely it will kill the sperm, जिसकी वजह से जो एग ऑलरेडी वहाँ पे रेडी है वहाँ पे स्पर्म नहीं आ पाएगा उसको फर्टिलाइज करने के लिए। अब ये जो है एक रिवर्सिबल टेक्निक है। जब भी ये जो इम्प्लांट है ये यहाँ से हटा देंगे कॉपर टी का, तब ये प्रोसेस फिर से नॉर्मल हो जाएगा। तो ये तो एक स्टेरिलाइजेशन टेक्निक नहीं है।
नेक्स्ट क्या दे रखा है हमें? डायफ्राम। अब ये भी नहीं होगा। क्यों? Because ये जस्ट लाइक कॉन्डम्स हमारा इन केस ऑफ मेल्स होता है, डायफ्राम भी एक टाइप की शीथ होती है which is used in case of females, जहां पे हम जो स्पर्म की एंट्री है उसको रोक देते हैं, उसको नहीं होने देते, जिसकी वजह से फाइनली फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाती। अब ये भी क्या है, अगर डायफ्राम यूज होगा तो ये पॉसिबल है, अगर इसका यूज नहीं हो रहा है तो डेफिनेटली it is, अ, जो नॉर्मल मेरी फर्टिलाइजेशन है वो हो सकती है। तो ये भी एक sterilisation का मेथड नहीं है। अब यहाँ पे मुझे एक और टर्म दे रखा है लूप। अब ये है हमारा इसी टाइप का आईयूसीडी। आईयूसीडी एक में एक एग्जाम्पल होता है हमारे पास लिपीज लूप, जिसको अगेन हम यूटरस के अंदर डालते हैं। अब ये क्या होता है, इसमें हार्मोन्स का या कुछ केमिकल सब्सटेंसेस अटैच रहते हैं जो ओवुलेशन को इनहिबिट करता है किसी तरीके से। बट अगेन ये क्या है, इंट्रा यूट्रीन डिवाइसेस है, तो इसको भी हम जब तक रखेंगे तब तक हमारी अवॉइड रहेगी प्रेगनेंसी, नहीं तो हो जाएगी। तो ये भी मेरा sterilisation मेथड नहीं है। अब मुझे ऑप्शन थ्री में दे रखा है vasectomy, this is absolutely right answer. Vasectomy जो मेरा वर्ड आया है it has come from vas deferens. अब ये वास डिफरेंस क्या करता है? अब we know जो हमारा फीमेल टेस्टिस होता है वहां पे क्या बनते हैं, स्पर्म्स बनते हैं। स्पर्म्स जो कि मेल जर्म सेल है, ये स्पर्म फर्दर वास डिफरेंस के, के थ्रू ट्रैवल करते हैं और वहां पे क्या आ रहा है, सीमेन भी आ रहा है from the seminal vesicle, and दोनों मिलके फाइनली यूरेथ्रा में से बाहर आ जाते हैं इन मेल्स इजैक्यूलेशन। तो जब ये इजैक्यूलेशन होता है तो उस पर स्पर्म भी होते हैं जो एंटर करते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में, एंड फाइनली वहां पे हो सकती है फर्दर फर्टिलाइजेशन। लेकिन अब अगर मैं इस वास डिफरेंस को कट कर दूं, टाई कर दूं, तो क्या हो रहा है, स्पर्म्स की प्रोडक्शन तो हो रही है, लेकिन स्पर्म्स जो है किसी तरीके से यूरेथ्रा में नहीं आ पा रहा, जिसके वजह से वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में नहीं आएगा एंड फाइनली फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगी। दूसरी चीज जो है मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि कट करके टाई कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये एक सर्जिकल मेथड है। अब एक बार मैंने वास डिफरेंस को खराब कर दिया तो वो फिर से तो हो नहीं पाएगा। तो ये जो होता है एक नॉन रिवर्सिबल टेक्निक है, एक बार कर दी तो ये फर्दर नहीं हो सकता, जिसकी वजह से जो मेल्स हैं वो क्या हो जाएंगे, कंप्लीटली स्टेराइल। तो मेरी sterilisation टेक्निक क्या है, ऑप्शन थ्री वासेक्टोमी।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।